नमस्कार दोस्तों, मैं एस सिंह अपने और आपके YouTube channel appsraja में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI reward app से आप घर बैठे अपने मोबाइल को फ्री में recharge कैसे करेंगे। जी हां दोस्तों, यदि आपके पास SBI का बैंक अकाउंट है और वहां पर आप पैसे का लेन देन करते हैं तो SBI इस लेन देन पर आपको ढेर सारे rewards के रूप में पैसे देते हैं, जिसके बारे में बिल्कुल भी आपको नहीं पता होता है। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस रिवार्ड ऐप के बारे में बताने वाला हूं कि इस रिवार्ड ऐप को आप कैसे डाउनलोड करेंगे, इसमें आप रजिस्ट्रेशन करें, कैसे करेंगे और इससे आप अपने मोबाइल को फ्री में recharge कैसे करेंगे। सारी इन्फॉर्मेशन आपको step by step करके Live Demo के साथ बताने वाला हूं। तो दोस्तों कहीं मत जाइएगा, छोटा सा वीडियो लेकिन काफी इंपॉर्टेंट और काफी फायदेमंद वीडियो है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों तक SHARE कीजिए। चैनल पर नहीं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, क्योंकि मैं लेकर आता हूं ऐप्स की नई नई जानकारी बिल्कुल फ्रेश एवं ताजा। इसलिए मेरे चैनल का नाम है appsraja. तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे और वहां पर सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे SBI reward app. यहां पर आपको लिखना है S B I R E W A R D Z. यहां पर देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। यहां पर सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये SBI rewards app को आपको यहां पर इंस्टॉल कर लेना। मैं यहां से पहले ही इंस्टॉल कर रखा हूं ताकि मैं आपका ज्यादा समय ना लूं। यदि दोस्तों यहां पर आपको डाउनलोड करने में किसी तरह का प्रॉब्लम आता है या आपको समझ में नहीं आ रहा है कि ओरिजिनल वाला SBI reward app कौन सा है, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, वहां से जाके भी आप इजिली अपने मोबाइल में इस ऐप को इंस्टॉल कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों यहां से सिंपली हम लोग ओपन करेंगे। तो दोस्तों ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। यहां पर आपको क्या करना होगा, चलिए मैं आगे मैं step by step करके बताता हूं। तो दोस्तों यहां पर देखिए, ये तो मैं इसे ओपन कर चुका था, इसलिए यहां पर आपको इस तरह का, हम इसे लॉग आउट कर लेता हूं। उसके बाद यहां पर आपको फर्स्ट टाइम जो है इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा, इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। तो इसमें आपको क्या करना है, फर्स्ट टाइम आप ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा ऐप खोलते ही। तो आपको सिंपली क्या करना है, यहां पर देख सकते हैं do not have an account, यानी कि आपके पास तो अकाउंट नहीं है, इसलिए आपको do not have an account पे क्लिक करना है। यहां पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं enter customer ID oblique CIF number यानी किफ नंबर, जो कि आपको पासबुक में मिल जाता है आईडी और किफ नंबर। उसके बाद यहां पर enter last four digit of mobile number, mobile number जो कि आपके बैंक से रजिस्टर्ड है उसी मोबाइल नंबर का लास्ट का फोर डिजिट आपको यहाँ पर सबमिट कर लेना है। कीफ नंबर और मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सबमिट है, तो आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एक पासवर्ड बनाना है, इजिली आप पासवर्ड बना लेंगे और यूजर आईडी जो होगा आपका मोबाइल नंबर हो जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों, यहाँ से मैं ऑलरेडी इसे साइन अप कर चुका हूं। तो देखिए यहाँ पर जो यूजर आईडी है इस तरह का दिखेगा। जब आप पास, पासवर्ड बना लेंगे तो यहाँ पर आपको इंटर यूजर आईडी, तो यूजर आईडी क्या होगा, आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर, वो यहाँ टाइप कर देना है और जो पासवर्ड आपने बनाया है वो यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद साइन इन कर लेना है, तो आपका ऐप जो है ओपन हो जाएगा। ये था रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। चलिए मैं फटाफट करके बता देता हूं। तो दोस्तों मैंने मोबाइल नंबर और पासवर्ड नंबर, पासवर्ड डाल चुका हूं और सिंपली यहां से हम साइन इन करेंगे। दोस्तों जैसे ही साइन इन करेंगे आपका इस तरह का पेज यहां पर ओपन हो जाएगा, जो कि ये मेन पेज है। अब हम लोग बात करते हैं यहां से दोस्तों रजिस्ट्रेशन हो गया। अब यहां पर हम लोग देखेंगे कि rewards app से आप फोन को फ्री में recharge कैसे करेंगे। तो recharge करने के लिए दोस्तों आपको कोई पैसा नहीं लगेगा, क्योंकि जब आप SBI बैंक से कुछ भी लेन देन करते हैं तो इस एप्लीकेशन के जरिए आपको कुछ rewards मिलता है और उसके कुछ पैसे भी मिलते हैं। rewards को कन्वर्ट किया जाता है पैसे में, वो दोनों एक साथ बताता है आपको। चलिए मैं यहाँ पर बताता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ होम स्क्रीन है, क्लेम रिवार्ड है, ऑफर्स है। उसके, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑफर है, पार्टनर है और अकाउंट है। अकाउंट पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए ट्रांजैक्शन हिस्ट्री दिखाएगा, पासवर्ड यहाँ से चेंज कर सकते हैं। रेफर एंड अर्न जो है, ये जो ऑफर है ये बहुत ही जल्द आने वाला है, यानी आप किसी को इस एप्लीकेशन को रेफर करेंगे तो आपको पैसे भी मिलेंगे। तो इस तरह का है दोस्तों। अब इसको हम थोड़ा सा नीचे करते हैं, तो नीचे करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमारा नाम दिखा रहा है 282 पॉइंट्स मेरा जो है rewards के रूप में मिला है और यहाँ पर 70 रुपीस जो है मुझे मिला है। 282 पॉइंट्स का जो पैसा है कन्वर्ट करके वो 70 रुपीस मिला है। आपके केस में हो सकता है कि आप ज्यादा लेन देन करते हैं तो यहाँ पर आपको हजारों रुपए भी rewards के रूप में मिल सकते हैं, जिससे आप जियो का भी recharge इजिली कर सकते हैं, अपना डीटीएच का भी recharge कर सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग क्लेम रिवार्ड में जाते हैं। यहाँ पर आपको इस पैसे से क्या-क्या कर सकते हैं उसके बारे में बताते हैं। तो दोस्तों यहाँ से आप mobile recharge कर सकते हैं, यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं, गिफ्ट कार्ड खरीद सकते हैं, डीटीएच का recharge कर सकते हैं, फ्लैट की बुकिंग कर सकते हैं, मूवी टिकट की बुकिंग कर सकते हैं, ग्रीन फंड में पैसे डाल सकते हैं, यहाँ पर बस की बुकिंग कर सकते हैं और होटल की बुकिंग कर सकते हैं इस पैसे से। तो चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ से, मेरा तो कम अमाउंट है तो यहाँ पर हम मैंने बताया हूं कि mobile recharge फ्री में कैसे करेंगे। तो यहाँ पर मोबाइल सॉरी, मोबाइल पे नहीं हुआ, यहाँ पर हम लोग मोबाइल पर क्लिक करेंगे। मोबाइल पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो देखिए यहाँ पर दिखा रहा है मेरा मोबाइल नंबर। यहाँ से ऑपरेटर सेलेक्ट करने का बोल रहा है तो मैंने यहाँ पर और ऑपरेटर भी सेलेक्ट कर लिया। यहाँ से उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। सॉरी, यहाँ पर व्यू प्लान जो है वो सेलेक्ट करेंगे। व्यू प्लान पे आपको कौन सा अमाउंट जो है पैसा यहाँ पर डालना है उसके बारे में बता रहा है। व्यू प्लान पे करेंगे दोस्तों, यहाँ से कुछ टॉप अप हम स्पेशल टैरिफ उठा लेते हैं। यहाँ से दोस्तों मैं उनचास रुपये का recharge करूंगा, फिर उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करूंगा। तो ये सर्च ले रहा है दोस्तों। देखिए प्रोसीड टू पे पे हो गया और पे नाउ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे एक ओटीपी आएगा और आपका mobile recharge हो जाएगा। देखिए मैं पे नाउ पे भी क्लिक कर देता हूं। तो पे नाउ पे जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर एक ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है। आपका जो मोबाइल है वो फ्री में recharge हो जाएगा, यानी कि आपके कोई पैसे भी नहीं कटेंगे, इस अकाउंट से पैसे कट जाएंगे क्योंकि हम लोग SBI reward app को यूज कर रहे हैं। तो बहुत ही आसान प्रोसेस है दोस्तों। आपके केस में हो सकता है कि आप डीटीएच का भी recharge कर सकते हैं, फ्लैट की बुकिंग भी कर सकते हैं, या यहाँ पर ज्यादा पैसा मिलता है rewards के रूप में। तो दोस्तों ये कोई भी नहीं बताएगा, यहाँ तक कि आपको बैंक भी नहीं बताने वाला है। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसा लगा एक बार कमेंट्स करके जरूर बताइएगा और एक अच्छा सा लाइक भी कर दीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिले ऐसे ही फायदेमंद वीडियो बनाने के लिए। तो I hope so दोस्तों सारी बातें आप समझ में आ गया होगा। यदि फिर भी किसी तरह का क्वेश्चन आपको मन में रहता है तो आप मुझे कमेंट्स जरूर कीजिएगा, मैं आपकी पूरी मदद करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों तक शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर ले ताकि मैं भी जो भी वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।